यूनाइटेड स्टेट्स के साथ में भारत का अभी कुछ संघर्ष सा चल रहा है। ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे यूनाइटेड स्टेट्स के कुछ लोगों ने उनके कुछ अधिकारियों पे अपना प्रभाव डाल रखा है, यानी कि कुछ अधिकारी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के कुछ भारतीय मूल के लोगों के अधिकार में हैं। समय समय पर वो उनको उकसा करके भारत के प्रति तरह तरह के स्टेटमेंट्स देते रहते हैं, जो कि अमेरिका को नहीं करना चाहिए। अमेरिका एक परिपक्व डेमोक्रेसी है, सत्रह सौ तिहत्तर चौहत्तर से चली आ रही है और उन्होंने भी सब तरह की जितनी एक डेमोक्रेसी की परिस्थितियाँ होती हैं उन परिस्थितियों को देखा है और जितने उसमें अच्छे बुरे गुण होते हैं उनको अमेरिका ने भी देखा है और भोगा है। उनके भी प्रेसिडेंट राष्ट्रपति शहीद हुए हैं, मात्र india में ही इंदिरा गांधी का मर्डर नहीं हुआ है। उनको यह समझना चाहिए कि अमेरिका भारत की राह पर ही चल कर के अमेरिका बना, यानी कि अर्थ क्या, भारत एक ऐसा राष्ट्र है, ऐसा देश है जिसमें दुनिया की हर रेस का व्यक्ति समय समय पर आया है, समय समय पर वो आया, चाहे मंगोलॉइड थे, चाहे यूरेशियन थे, चाहे कुकेशियन थे, चाहे सेंट्रल एशियन थे, चाहे अरेबिक थे, ईरानियन, पर्सिया, पारस, पारस से, सब जगह से, अफगानिस्तान तो खैर हमारे अंदर था ही। इन सब प्रदेशों से लोग समय समय पर बड़ी मात्रा में आते रहे हैं और उन्हीं लोगों के झुंड को आज हम भारत कहते हैं। तो भारत में कोई ऐसा देश नहीं है, यहाँ पे अफ्रीकन्स भी हैं, सब तरह के, सब जा, जाति रेस के लोग, धर्म के लोग, दुनिया के सारे धर्मों के रहने वाले लोग केवल भारत मात्र में ही पाए जाते हैं। हम दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है, इतनी बड़ी 140 करोड़ लोगों का देश, और इतना शांतिपूर्वक चलता है और इतने शांतिपूर्वक इलेक्शन हो जाते हैं सेंट्रल के भी, स्टेट गवर्नमेंट्स के भी, और इतने विभिन्न तरह की पार्टियाँ होने के बावजूद भी हम सब एक दूसरे के साथ सह अस्तित्व के साथ रहते हैं। इससे बड़ा आश्चर्य दुनिया में कोई नहीं होता। मुझे लगता है कि इसी बात से प्रभावित होकर सत्रह सौ तिहत्तर में, चौहत्तर में जब उन्होंने अपने डिक्लेरेशन बनाया, डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस बनाया, और उसके बाद उन्होंने लोगों को अपने इनवाइट करके अपने यहाँ अपनी जनसंख्या को बढ़ाना शुरू किया, उस वक्त उनके मन में भी यही ध्येय रहा होगा भारत की तरह ही कि सब लोग, सब दुनिया के लोग यहाँ आएंगे और आकर के हिंदुस्तान की तरह ही मिलजुल करके एक छत्र तले, एक विश्वास, राष्ट्र विश्वास के साथ में यहाँ पे रहेंगे। उनका उद्देश्य वो था जो हिंदुस्तान आज से 400-500 साल पहले से भी ज़्यादा पहले अशोका के टाइम में ही अचीव कर चुका था, जहां निरंतर बाहर से लोग आते रहे रोटी की तलाश में, खाने की तलाश में, और हमारे साथ जुड़ते गए, जुड़ते गए। हमने किसी को इनकार नहीं किया, किसी को मारा नहीं, किसी को भगाया नहीं। वही अमेरिका बनना चाहता था, बना भी, लेकिन अब फिर टूटना शुरू हो चुका है। भारत नहीं टूट सकता, क्योंकि हमारी बनावट आज से दस हजार साल पुरानी है और तुम्हारी बनावट तो अभी पूरी ही नहीं हुई, अभी बन रही है। तुम प्रयास कर रहे हो और बीच में ही बहुत से लोग उस पर ऑब्जेक्शन करना शुरू करते हैं, उसका विरोध करना शुरू करते हैं। तो तुम लोग तो उस स्थिति पे पहुंचे ही नहीं। हमारा रिकॉर्ड अहिंसा का है। एक एवरेज हिंदुस्तानी वो अहिंसा में विश्वास करता है, किसी को मारने में नहीं। एक एवरेज हिंदुस्तानी अपना ही नहीं सबका भला चाहता है, अपने इंसानों का ही भला, भला, भला नहीं, जीव जंतु पूरी लाइफ और निर्जीवों का भी भला चाहता है। सर्वे संतु निरामय। इस तरह की कल्पना लेकर के एक एवरेज हिंदुस्तानी सुबह इसी मंत्र के साथ में जगता है, सर्व संतु निरामय, और इसी मंत्र के साथ में रात को सोता है। हमने किसी पे हमला नहीं किया, लेकिन हमें अपनी सुरक्षा करने का पूरा अधिकार है। ये अमेरिका को बात समझनी चाहिए। दूसरे साथ कुछ उच्छृंखल लोग जो हमारे देश का विभाजन करना चाहते हैं, उनका विरोध करना, उनको कंट्रोल करना भी हमारा बिल्कुल अधिकार है। अधिकार ही नहीं, यह हमारा फर्ज है, यह हमारी ड्यूटी है कि कोई भी इस राष्ट्र का नुकसान न करने पाए।
सिख समाज के कुछ लोग जो भटक गए हैं, वो इस प्रयास में रत हैं। दुर्भाग्य से उनके पास पैसा है, उन्होंने बाहर रह करके अमेरिका, कनाडा में रह करके काफ़ी पैसा कमाया है और उस पैसे का दुरुपयोग अमेरिकन अधिकारियों को इन्फ्लुएंस में लाने का करते हैं और उस उन उन इन्फ्लुएंस से वो कुछ ना कुछ स्टेटमेंट जो एंटी इंडियन होते हैं या एंटी इंडियन गवर्नमेंट होते हैं या एंटी इंडियन समाज होते हैं, ऐसे स्टेटमेंट हमको समय समय पर सुनने को मिलते रहते हैं अमेरिका से, जो एक बहुत गलत बात है। हमने कभी किसी के राष्ट्र के या देश के इंटरनल मामलों में कभी भी दखल नहीं दिया। हमारा इतिहास है 1947 के बाद भी और ब्रिटिश साम्राज्य के पहले भी, जब भी हमारा साम्राज्य अपना था, हमने किसी दूसरी कंट्री के इंटरफेरेंस में नहीं किया। हम शांति प्रिय लोग हैं, इसलिए शांति प्रिय ढंग से आप सबसे ये रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि इस तरह की घटिया हरकतों में आप शामिल न हों, इनसे आप दूर रहें। ये भटके हुए लोग हैं, इनको सुधारने का कोशिश करें। जब भी वहाँ वो कोई अपराध करते हैं या अपराध का एक इंगित भी करते हैं, एक इशारा भी करते हैं, तभी आपको चाहिए पे उन पर एक्शन ले। ये आपकी मॉरल ड्यूटी बनती है, जिससे कि हमारा नुकसान न हो सके। और ये देख के बड़ा दुख होता है कि बजाय इसके उन विघटनकारियों को आप लोग सहारा देते हैं, उनके स्टेटमेंट्स के या उनके रिक्वेस्ट पे हम लोगों पे इस तरह के स्टेटमेंट पास करते हैं जो हमारे हित में नहीं होते। ये बहुत ही बुरा है। ये ना आपके डिप्लोमेसी के लिए अच्छा है, ना आपके लोगों के लिए अच्छा है, न ही पूरे पूरे अर्थ के लिए यानी कि विश्व के लिए अच्छा है। ये हर स्तर पे ये नुकसानदायक चीज़ है और ये कभी कभार एक विषय साइकिल क्रिएट कर देती है जिसमें आपका भी नुकसान होगा और उन लोगों का भी नुकसान होगा जिनके विरुद्ध आप बोलते रहते हैं। इसलिए थोड़ी सी डेमोक्रेटिक आप भी हैं, डेमोक्रेटिक हम भी हैं। हमारी डेमोक्रेसी कोई कमज़ोर नहीं है, बहुत मजबूत है, क्योंकि हम तो स्वभाव से डेमोक्रेटिक हैं, हम स्वभाव से डेमोक्रेटिक हैं। और आप लोगों ने समझ करके सारा कुछ वो कुकृत्य करके जो इंसान को नहीं करने चाहिए थे, उसके बाद ने आपने इस मार्ग निर्धारण, इस मार्ग का निर्धारण किया जिस पे आप लोग बहुत डिफ़िकल्टी से चले, आसानी से नहीं आपने इसको कर पाया है। 1960s की तो बात है, जब सबसे बड़ा वहाँ सभा हुई और उसमें अमेरिकन गांधी ने, मार्टिन लूथर ने जो अपना स्टेटमेंट दिया, याद है? याद करो उसको।
तो आपका इतिहास, आपकी समझ बहुत रिसेंट है और हमारी सर समझ कम से कम पंद्रह हज़ार साल पुरानी है और तब से नियमित रूप से हम लोग उसको मानते आए हैं। वो हमारे कण कण में है, हमारे डीएनए में जा चुका है। इसलिए बंधुओं, अमेरिकन बंधुओं से हमारी गुजारिश है कि हम आपके कोई दुश्मन नहीं हैं। कोई हिंदुस्तानी अमेरिका को डिसलाइक नहीं करता। हम सब आपका बहुत सम्मान करते हैं, आपके नेताओं का सम्मान करते हैं, लेकिन आप हमारे 140 करोड़ लोगों का सम्मान करना सीखें। धन्यवाद।